हेलो दोस्तों दोस्तों आने वाले एग्ज़ाम से रिलेटेड एक इम्पोर्टेंट न्यूज़ आ रही है जो कि जम्मू कश्मीर के Chief Secretary Arun Kumar मेहता की तरफ से आई है। दोस्तों आज इनका एक इंटरव्यू एक न्यूज़पेपर में शाया हुआ है, पब्लिश हुआ है। उस न्यूज़ में क्या कुछ इन्होंने कहा है आने वाले एग्ज़ाम्स और Recruitment Process से रिलेटेड, वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। मैं चाहूँगा कि आप इन पॉइंट्स को अच्छे से सुने और अपनी रिएक्शन भी दें जो इन्होंने कहा है। आपको क्या लगता है आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमारे साथ शेयर ज़रूर करें। दोस्तों अपने इंटरव्यू में जो उन्होंने सबसे पहली बात कही है वो ये कि जो जम्मू कश्मीर में रिक्रूटमेंट अभी रुकी हुई है तो Recruitment Process जो है ये बहुत ही जल्द स्टार्ट की जाएगी। इसके अलावा जो दूसरी बात उन्होंने कही है वो ये कि जो मेरिट है, मेरिट के ऊपर कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा, यानी सिर्फ मेहनती बच्चों को आगे बढ़ने का मौका दिया जाएगा। जो बच्चे मेहनत करेंगे, जो पढ़ेंगे, वही आगे जाकर लिस्ट में आएंगे। हालांकि मेरिट से मुझे एक बात याद आई जो किसी ने एक दो साल पहले कही थी। खैर मैं उस बात को अब याद नहीं करना चाहता। हम देखेंगे जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो इन्होंने क्या कहा है। इन्होंने आगे कहा है कि हमने तकरीबन, अ, 28,000 लोगों को रिक्रूट किया है और वो फेयर वे में रिक्रूट हुए हैं और किसी ने भी उस रिक्रूटमेंट के ऊपर कोई भी उंगली नहीं उठाई, यानी वो जो रिक्रूटमेंट थी वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट थी, बिल्कुल फेयर थी और किसी को भी उस रिक्रूटमेंट के ऊपर कोई भी एतराज़ नहीं था और किसी ने भी उसके ऊपर कोई सवाल खड़ा नहीं किया, क्योंकि जो रिक्रूटमेंट थी वो बिल्कुल, अ, मेरिट बेस्ड थी, यानी जिन बच्चों ने मेहनत की थी उन्हीं बच्चों को हमने सिलेक्ट किया है मेरिट बेसिस पे। इसके बाद इन्होंने सबसे इम्पोर्टेंट बात की है वो है Recruitment Process के बारे में। तो इन्होंने लिखा है कि जो Recruitment Process है वो कुछ वक्त के लिए डिले की गई थी और डिले करने की वजह जो है कुछ कंप्लेंट्स इनको हासिल हुए थे, कुछ शिकायतें इनको मिली थी, जिसकी बिना पर ये जो Recruitment Process है उसको डिले किया गया था। अब जो Recruitment Process है इसको फिर से स्टार्ट किया जा रहा है, ये इन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा है। इसके बाद बात हुई है मदर ऑफ ऑल स्कैम्स यानी फायर एंड इमरजेंसी स्कैम के बारे में, जहां पर इनसे पूछा गया है कि जो फायर एंड इमरजेंसी सर्विसेज का इशू है, यानी जो बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनके बारे में कुछ बताइए। तो उन्होंने कहा है कि हम वेट कर रहे हैं रिपोर्ट के लिए और रिपोर्ट जो ही सबमिट होगी तो उसके बाद जो स्टेप्स हैं वो लिए जाएंगे। तो वो वेट कर रहे हैं कि कब रिपोर्ट सबमिट की जाएगी और उसके बाद फर्दर स्टेप जो है वो उठाए जाएंगे।
दोस्तों, ये जो न्यूज़ है ये Asian news hub news portal में आज पब्लिश हुई है, जहां पर उन्होंने बात की है Chief Secretary Arun Kumar Mehta से और ये बातें उन्होंने उनको कही हैं और रिप्लाई में क्या कुछ उन्होंने कहा है वो आपने सुना। मज़ीद अगर आप खुद भी पढ़ना चाहते हैं तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप आराम से पूरी इस न्यूज़ को पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, आप अपनी अपनी राय अब बताइए, क्या लगता है आपको, क्या सच में गवर्नमेंट अब मूड में आ गई है कि वो अब Recruitment Process को फिर से स्टार्ट करेगी और एग्जामिनेशन कैलेंडर वगैरह निकालेगी या जो बाकी पेंडिंग एग्ज़ाम है उनको कराएगी, या फिर ये वही वैसी ही बात है जो हम कई महीनों से सुनते आ रहे हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैं बात करना चाहूँगा, कई महीनों पहले एक न्यूज़ आई थी जहाँ पर ये कहा गया था कि गवर्नमेंट जो है वो अब एक साल में पूरी Recruitment Process को कंप्लीट करेगी, जितने भी डिपार्टमेंट्स में वैकेंसीज़ हैं उनको एक साल के अंदर अंदर ही आ, रेफ़र किया जाएगा, उनको एक साल के अंदर अंदर ही एडवर्टीज़ किया जाएगा और उनको एक साल के अंदर अंदर में उनका एग्जामिनेशन और उनका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो सारा कुछ एक साल में किया जाएगा। हालांकि बात करें रियलिटी की तो आप देख ही रहे हैं, मुझे कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं है। दोस्तों, वाकई मैं कहना चाहूँगा गवर्नमेंट वो होती है जो सच में अपने लोगों के लिए सोचती है, उनके भलाई के लिए सोचती है। अगर उनके कोई परेशानी है, उनकी कोई मुसीबत है तो उनको दूर करने के लिए ही गवर्नमेंट होती है। और लास्ट में हमारी तरफ से फिर से यही रिक्वेस्ट रहेगी जम्मू कश्मीर की गवर्नमेंट से कि मेहरबानी करके एग्ज़ामिनेशन कैलेंडर निकालिए। बच्चे जो हैं बहुत ही परेशान हैं, वो एग्ज़ामिनेशन कैलेंडर का वेट कर रहे हैं। एक एग्ज़ामिनेशन कैलेंडर निकाला जाए और बच्चों का जो एग्ज़ामिनेशन है वो कराया जाए। अगर बच्चे जो हैं एक एग्ज़ाम कंडक्ट करने वाली एजेंसी से खुश नहीं है तो आपके लिए कौन सी बड़ी बात है दूसरी एग्ज़ामिनेशन कंडक्ट करने वाली एजेंसी को हायर करना। तो आपके हाथ में तो सब कुछ है, आप कुछ भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी इंपॉर्टेंट वीडियो Recruitment Process से रिलेटेड। उम्मीद करूँगा कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, हम मिलेंगे आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।